नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर क्यूं महिलाओं के लिए खास करके गुड और चना बहुती ज़्यादा लापकारी सिद्ध होता है और बहुती अव जिसके कारण हमें कई सारी बीमारियों का समस्याओं का सामना करना पड़ता है हमारी बोड़ी ऐसी बन जाती है कि थोड़े से भी उसे कोई ना कोई रोग होते रहते हैं जिसका मुक्य कारण रोग प्रती रोदक शमता का कम होना यानि की कमजोर इम्यूनिटी का होना होता ह दोस्तो इन सभी समस्याओं में सबसे ज़्यादा परेशानी होती है तो महिलाओं को जी हाँ इनी बीमारियों में से एक बीमारी है एनिमिया दोस्तो इसमें शरीर में खून की कमी हो जाती है आप सभी लोग अच्छी तरही से जानते भी होंगे ये बीमारी जादातर महिलाओं को होती है महिलाओं में रक्त में हिमोगलोबिन की कमी से होने वाले रोग एनिमिया की शिकायत हो जाना एक आजकल तो एक आम समस्या बन गई है शरीर में खास तोर से आईरन की कमी की कारण ऐसा हो जाता है ऐसे में महिलाओं को अपनी डाइट में आईरन से भरपूर चीज लेने के सला दी जाती है ताकि हिमोगलोबीन का जो लेवल हो वो कमना हो एनिमिया की समस्या को दूर करने में गुड और चना बहुती ज़्यादा फाहिदेवन साबित होता है अगर आपको हलका एनिमिया है तो इससे आप आसानी से काबू पा सकती है अगर आपका एनिमिया गंबीर है तो उसके लिए डी वामिंग और ओल थेरीपी की जरुत होगी तो चलिए जब दोस्तों जानते हैं कि इस प्रकार के रोग में गुड और चना किस प्रकार से फाइदेमन होता है दोस्तों गुड में भरपूर मात्रा में आइरन होता है इसमें शुगर भी मुझूद होती है इसका सेवन करने से ये शरीर में हेमोगलोबिन याने की खून को बढ़ाता है साथी खून को साब भी करता है और खून में हेमोगलोबिन के स्थर को बढ़ाएगा इसमें भरपूर मातरा में पोटेशियम, आइरन, सोडियम, विटामिन, कार्वोहेडरेट की मौझूदगी से सेहत के लिए काफी फाइदे मन्द हो जाता है दोस्तों ये रोग प्रती रोधक चमता को इंक्रीज करता है खून से जुड़ी समस्याओं से हमारी मदद करता है इसके साथ साथ शरीर से जो विशेले पदारते उनको भान निकालने में भी ये काफी जदा हेलफूल होता है जिसके कारण आपको डाइबिटीज, एनिमिया जैसी बीमारियों से ये बचा कर रखता है ये केवल रक्त कुशिकाओं का निर्मार्ण ही नहीं करते बलकि हेमोगलोबिन बढ़ा कर किड्नियों को भी नमक की अधिकता से साफ करते है दोस्तो महिलाओं को गुड और चने, रोजाना खाने से केवल एनिमिया से ही रात नहीं मिलेगी बलकि कई सारी समस्याओं से भी निजात मिलती है ये शरीर में जिस तत्व की कमी होती है उसे पूरा करता है साथी आपकी शरीर को अधिक मातरा में उड़जा भी प्रदान करता है याने कि अगर आशान भासा में बताएं तो एनरजेटिक बोड़ी आपको प्रदान करता है जिससे आपको थकान और कमजूरी भी महसूस नहीं होती है इसलिए रोजाना अगर थोड़ी मातरा में ज्यादा नहीं दोस्तों अगर थोड़ी सी मातरा में गोड़ और चने का आप लोग सेवन करें तो इससे कई सारी बिमारियों से आप बचकर रह सकते हैं तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की विशेज जानकारी खास करके महिलाओं के लिए कि गोड़ और चना किस प्रकार से इफेक्टिव होता है हमने आपको बहुत ही आसान भाहसा में समझाने की कोशिच करिए इसके गोड़ों को बताने की कोशिच करिए तो उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है जानकर ये अच्छी लगती है इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दमाए धन्यवाद दोस्तों